इस बहुत इंपोर्टेंट वीडियो है आज और काफी टाइम से पेंडिंग था मतब दिमाग में था मेरा कि मुझे ए खंडा है वो है वाट इस मोर इंपोर्टेंट तो इट वाइज और ब्राउन राइस मेरे पास यह दोनों वीरियंट्स है और यह इंडिया गेट की बासमत चल रहा है नवरातरी के लिए मैं सचाइटी में अंटी लोग सब दिया जग्राता यह तो मैं एक्स्यूस दैट नॉइस चीक है तो अब बात करते है कि कौन सा खाना चाहिए कौन सा प्रफेरबल है कौन सा वेट लॉस के लिए अच्छा है वैसे मैं बता दू एक्दम ख्ल अगर आपने लास्ट देखा है तो समर डीटॉक्स डाइट में उसमें भी मैंने दोपैर को चावल दखा हुआ है मैं इतनी बड़ी भग्त हुँ चावल की और जी हा आज जो आप मेरा यह फिगर देख रहे हूं वह सब चावल खाके ही हुआ है ऐसा नहीं है कि मैं चावल क nantes कि मेरा हाती अब जो बहुत कॉमन नोशन है fitness industry में कहलेता है कि brown rice is very good okay brown rice is very good brown rice is rich in fiber brown rice is rich in nutrients and brown rice is, you know low in glycemic index GI index, so its very good now is it all true yes it is true, brown rice of course has all those properties, but I still prefer white rice,e white rice prefer Carnian, i love brown rice बहुत सिंपल लोजिक है क्यों और किसलिये और आपको भी क्यों वाइट राइस ही प्रेफर करना चाहिए मुझे पता है कि बहुत लोग कहते कि फाइबर रिच है नुट्रिंस है इस बेस्ट फॉर्म और राइस तो है इस वेरी नुट्रिशियल इस फाइबर बतलब अब इस बीडियो पेशियन आपके ब्लड शुगर लेवल को गोलेस्टोर करने में हेल्प करता है बहुत है बहुत है बहुत शोचले है तो ये मैंने भी वही वीडियो देखके और लोग के चॉंचले सुनके मैंने भी खरीदा ये एक केजी का दावत राइस ये वान 165 का रहे काफी महेंगी है बिलीव में साथ दिन मैं कर पाई उसके बाद मैंने साथ दिन में नहीं नहीं पांच दिन किया तो sorry my bad 5 दिन किया तब एक तो ये खुक होने में थोड़ा ताइम लगता है बद फिर फंदरा में अक्चली हो जाता है मैं राइस कभी भी भी वाइ मैं नहीं बनाती हूँ आई बॉल इट नॉर्मल जासे आप बॉल करते हो ना थोड़ा सा एक थोड़ा सा राइस डालके देन उसमें उसके डबल वाटर डालके फिर बॉल करो तिल इस तो ये बाद मैं चट गई मुझे लगा कि भाई मुझ से तो ना होगा क्योंकि एक तो दूसरी जो मुझे बहुत प्रब्लम लगे ब्राउन राइस की वह थी टेक्स लॉंगर ताइम तो डाइजेस्ट डाइजेशन में प्रब्लम होती है ब्राउन राइस विच इस अल्सों मेडिकल फैक्ट मतला मैंने जो भी रिसर्च किया पड़ा है मैंने जो भी देखा है अच्छी टेक्स लॉंगर तैम तो डाइस्ट गाइस्ट वारी शोड़ा पांड वाइजेस्ट था दाति गाद दूब Kr थिंग लेवल को अगर हम अघ्र कर तो इस को डांड राउन ड्राइस विच जा एक्टिग जादा उपटिव क्यूज है दा दिफर्ट नहीं है आप और सिर्फ वाइत नहीं गातू नगातू झावाल नहीं लेगातू लाज नहीं ले दाल, सबजी विछ जिकेव। पनीर, विजटमेश जेविरस जाविकर करके। अब किसके साथ मिक्सकर करके। लाज टोंगी तरने भी जडिये लेगा है इस one of the biggest thing is white rice is hand pounded polished rice मतलब brown rice को आप hand pound करके उसको polish करके ही white rice बनती है उसका husk हटाके वो white rice बनती है so if a rice is not polished मतलब brown rice this one is too rich in fiber more than required so it stops the absorption of other kinds of minerals in our body okay so and the best thing is that it can still have a lot of toxins and husk present in the brown rice because it's not hand powdered not polish this basic agriculture basic हमें जो स्कूल में पढ़ाया हुआ है तो इंडिया में culture है white rice खाने की मैं आपको definitely recommend and suggest करूंगी कि यह white rice को stick करिया बात कम quantity में खाये मैं अभी आपको दिखने वारी हूं कितना quantity मैं ले दी हूँ बट यह depend करता है यह percent to percent depend करता है मैं जेतना कम खाती हूँ शायद आपका उसर पेट ना भड़े बट please don't eat to the brim make a habit of eating less rice okay have rice less rice and छोटा प्लेट में खाये मैं आपको दिखाती हूँ मैं इंग्दाटी लेती हूँ आप सबसे best समझोगे कि आपके body के लिए क्या best है हम लोग overeat कर लिए खासकर कि जो बंगाली-मल्याली केलाइट जो लोगो को rice से प्यार ना राइस हम overeat करते हैं mostly इसलिए weight बढ़ती है that is one of the biggest reason की carb and sugar intake जो ज्यादा हो जाती है because we overeat rice please have rice in control that is very important so let's now see how much rice I have and इस वीडियो का बढ़र रिक कर दीजे मेरे चैनल को subscribe कर दीजे बाजी में जो बेल है तिंग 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 उसको भी क्लिक कर दीजे and see you in my next video bye तो प्लेट लिए है थाकि मैं अपनी quantity control कर सकती है फिर हम लेते है इसमें rice and I am going to have it with alugobi की सबजी you can have it fish chicken prawns dal सबजी जो पसंद है यह मेरी quantity है usually चावल की सुबत यह थोड़ा लांच में यह इतना है डिनर के थाइम में इससे थोड़ा सा कम कर दूंगी थोड़ा सा जस्ट इसमच बाकि मैंने अपने body को ऐसे और mind को ऐसे टूंग किया है this is the amount of चावल I have and I always have a katturi of dal and fish होगा तो fish whatever it is so that's it